हेलो दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी बस्तर नाम की मूवी को देखकर लौट कर आया हूँ। दो घंटे की मूवी की लेंथ एंड जैसा कि मूवी के टाइटल से जाहिर भी है बस्तर। ये फिल्म छत्तीसगढ़ के बस्तर ज़िले में सेट है, जहाँ पर माओवादियों का, नक्सलियों का बहुत दबदबा रहा एंड उन्होंने जो तबाही वहाँ पर मचाई है, जो लोग मारे गए हैं फिजूल में ही, फालतू में, वो सब चीज़ें इस फिल्म में कवर की गई हैं। एंड यहाँ पर कितना सच है कितना झूठ है मुझे नहीं पता। एंड जैसा कि टाइटल से ये लगता भी है, आपके मन में चीज़ें आएंगी कि जैसे टाइटल है बस्तर, तो आपको अंदर से ऐसा लगेगा कि नक्सलियों के, माओवादियों के शुरुआत से लेकर अब तक के सब कुछ कैसी शुरुआत हुई, कहाँ से चिंगारी भड़की, उनकी जो डिमांड थी या नहीं थी या जो भी था उनका, जिस जहाँ से शुरुआत हुई, कहीं से तो चिंगारी भड़की होगी, वहाँ से शुरू से हमको दिखाया जाएगा। लेकिन नहीं, उन्होंने यहाँ पर एक विलन खड़ा कर दिया है जो लोगों को मार रहा है बहुत वहशी तरीके से। कोई अगर कहीं पे भी किसी भी तरीके से अगर कोई ध्वजारोहण कर रहा है, तिरंगा फैला रहा फहरा रहा है, तो उसको टुकड़ों में कर देना, मार देना, बुरी तरीके से वहशीपन उन लोगों का दिखाना, सड़क नहीं बनने देना एंड स्कूल नहीं बनने देना। जो भी बच्चे हैं वहाँ पर हर घर में से कम से कम एक बच्चा नक्सलियों को दिया जाएगा, जो कि आगे चलकर वही नक्सली और माओवादियों में से एक बनेगा। एंड उस तरीके की चीज़ें इस फिल्म में दिखाई गई हैं जिसका कोई शुरुआत का कोई पता ठिकाना नहीं है। एंड उन्होंने बिल्कुल भी एक्सप्लोर करने पर, एक्सप्लेन करने पर, शुरुआत का, अंत का, प्रेजेंट का कुछ भी बताने की ज़रूरत समझी नहीं है। एंड किसी भी चीज़ में इस फिल्म में वो वाली बात नहीं है कि एक मूवी के तौर पर आप इसको देख पाएँ, जिसको देखने में मतलब फील हो कि भाई कुछ एटलीस्ट आप पर कोई इम्पैक्ट पड़े, ख़त्म होते होते इम्पैक्ट पड़ेगा कि हाँ बहुत दर्दनाक चीज़ें वहाँ के लोगों ने सही हैं या जो भी है। एटलीस्ट फिल्म मूवी को देखकर तो यही लगता है। एंड आज की डेट में टीवी पर भी, न्यूज़ पर भी ज़्यादा अपडेट्स आती नहीं है, खबरें आती नहीं, या तो ऐसा हो सकता है कि ये सब चीज़ें कम हो गई हैं पहले की अपेक्षा। आज की डेट में मूवी 2010 में सेट है, लेकिन फिल्म के अंत में ये कहा गया है कि पहले से लेकर अब तक में बहुत परिवर्तन आया है। तो या तो ऐसा हो सकता है कि परिवर्तन वास्तव में आया है, और अगर परिवर्तन नहीं आया है तो बासी न्यूज़ की वजह से कोई इसको दिखाना नहीं चाहता, क्योंकि वहाँ पर जो हो रहा है या जो जो हुआ करता था मुझे ज़्यादा पता नहीं है। इस मूवी के माध्यम से काफ़ी कुछ जानने को मिला, लेकिन पता था कि ऐसी कुछ चीज़ें हैं वहाँ पर, लेकिन इस फिल्म में कितना सच है कितना झूठ है बाकी तो भाई क्या ही कहना। एंड केरला स्टोरी मूवी चल गई तुक्के में, एंड उन्होंने सोचा होगा कि वो दोबारा से एक ऐसा ही प्रोपेगेंडा वाला मुद्दा या उस तरीके का मुद्दा उठा कर लाएंगे जो चल जाएगा। कम से कम एक्सप्लोर तो करो, शुरुआत तो बताओ, शुरुआत कहाँ से हुई, कैसे आपने टाइटल दे दिया बस्तर, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है उसको शुरू से दिखाएं। बीच में से आपने एक मुद्दा खड़ा कर दिया, जैसे कि पुराने ज़मानों की पुराने ज़माने की बॉलीवुड मूवीज में होता था, गाँव है, एक ज़मींदार है जो गांव के लोगों को परेशान करता है, एंड फिर कुछ लोग बाहर के आते हैं उसको मारने के लिए, एंड उसके बाद उसको आज़ाद करा देते हैं, एंड उसके बाद मूवी खत्म हो जाती है। इसको देखकर लगभग मोटा मोटी ऐसी कहानी है। यहाँ पर एक विलन है जिसको अच्छे से डेवलप तक नहीं किया गया, एंड उसके बाद वो वहाँ के लोगों को मारता है, लाल सलाम करता है, एंड और कुछ चीज़ें हैं। बाकी एक टीम है जो गठित है उन लोगों को हटाने के लिए, मारने के लिए, एंड वो एक लड़की है नीरजा नीरजा जिसको प्ले किया है यहाँ पर अदा शर्मा ने।
इस तरीके की चीज़ें इस फिल्म में चलती रहती है एंड मूवी एंड एंड में जाकर ख़त्म हो जाती है। एंड ख़त्म होते होते स्क्रीन पर कुछ लिख कर आता है कि ऐसी ऐसी चीज़ें अब कम हो गई हैं एंड वहाँ का प्रभाव जो है, नक्सलियों का प्रभाव वहाँ पर बस्तर में, छत्तीसगढ़ में कम हो गया है एंड इस तरीके से चीज़ें अब कम हुई हैं, प्रभाव कम हुआ है। ये है। बाकी शुरुआत में एक यहाँ पर एक केस भी चल रहा था सलवा जुडूम के खिलाफ। मतलब आप ये, मैं सिर्फ पूछना चाहता हूँ, आप मूवी देख कर आए हो तो प्लीज़ कमेंट में नीचे लिख कर बताना कि सलवा जुडूम का है क्या सिस्टम, क्या है, मतलब क्या है उनका, उसके होने या ना होने से, उस पर बैन लगाने से क्या फ़र्क पड़ेगा, एंड बैन ना लगने से पहले क्या फ़र्क पड़ रहा था, एंड बैन लगाने के बाद क्या फ़र्क पड़ा है। बैन लगाने के बाद फ़र्क ये पड़ा कि लोग मर रहे हैं अब खुलेआम, पहले कम मरते थे अब खुलेआम मर रहे हैं, लेकिन उसके होने न होने से मतलब किस तरीके से प्रभाव पड़ता था, जो नक्सल नक्सली हैं उन पर किस बात का दबाव है, वो पहले क्यों नहीं मार पा रहे थे जब सलवा जुडूम प्रभाव में था, या अब क्यों वो मार पा रहे हैं, एंड सलवा सलवा जुडूम है क्या। ये ये हमको मूवी की शुरुआत में लिखकर बताया जाता है कि नक्सलियों के खिलाफ एक आंदोलन चलाया गया एंड उनसे बचने के लिए एक गांव में, गांव से शुरुआत हुई एंड एक कैंप कैंप वगैरह है एंड सलवा जुडूम नाम दिया गया है उसको। कैसे जम, कैसे यार ये हजम होगा भाई। मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरा कहने का मतलब सीधा सीधा ये है कि चीज़ों को एक्सप्लोर करके दिखाना चाहिए था। आपने टाइटल उठाया बस्तर, बाकी ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर जो नक्सली हैं और जो चीज़ें वो काफ़ी कुछ शोज़ में, मूवीज़ में हमने देखा हुआ है, लेकिन अगर आपने ये टाइटल उठाया है बस्तर तो आपकी जिम्मेदारी बनती थी कि इसको शुरुआत से, एटलीस्ट तो शुरुआत से ना भाई नरेशन तो कायदे का होता, चीज़ों को अच्छे से डिटेल में समझाए बताए तो ज़्यादा जो वहाँ के नहीं है, जो लोग दूसरे आ, दूसरे जगह से हैं, जो दूसरे इंडिया के दूसरे अलग अलग कोनों से आते हैं, अलग अलग हिस्सों से आते हैं, उनको पता तो चले कि किस तरह की चीज़ें वहाँ पर हो रही हैं। सबको नहीं पता, मुझे पता कि लोगों को पता होगा लेकिन हर किसी को नहीं पता है। तो इन चीज़ों पर नहीं किया, काम किया गया है इस फिल्म में। बाकी राइटिंग, स्क्रीन प्ले, डायरेक्शन कुछ उतना बहुत तगड़ा नहीं है। बाकी तो मूवी बहुत ज़्यादा डार्क भी है। इंटरवल से पहले वाला सीन जब सीआरपीएफ की जवानों पर जो हमला हुआ था, करीब अठहत्तर लोग वहाँ पर शहीद हुए थे, इतना ज़्यादा डार्क था कि भाई कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा था। एंड मूवी तो, मूवी हॉल तो लगभग पूरी तरह से ही खाली था। चार लोगों को लेकर मैं गया था, बाकी के चार छः लोग और थे, पूरा मूवी हॉल खाली था। पता नहीं क्या बना के रखा है, क्यों बना के रखा है, लोगों में कोई एक्साइटमेंट ही नज़र नहीं आ रही इस मूवी के लिए। मैं क्या ही कहूँ इस मूवी के लिए। बाकी ख़त्म होते होते स्क्रीन पर जब लिख कर आता है चीज़ें जिस तरीके से दिखाई पड़ती हैं वो कुछ हाँ इम्पैक्टफुल था। मूवी का जो ख़त्म का एंड का जो दस बारह मिनट थे वो कुछ ठीक थे। एंड जो अंत में जो जो अदालती कार्रवाई थी, कोर्ट रूम ड्रामा जो चल रहा था एंड जो उसके ऊपर एक वो इंक्वायरी बैठी, उसके खिलाफ जो चीज़ें हो रही थी, सब कुछ ऐसा लग रहा था जैसे पूरी की पूरी सरकार ही भ्रष्ट है, कुछ भी कोई ईमानदार यहाँ पर है ही नहीं, सब के सब उन्हीं के साथ में लगे हुए हैं। चल रहा है, क्यों चल रहा है, किस लिए चल रहा है, किसने किसको कब खरीद लिया, किसने किसको हायर किया, एंड यहाँ पर जो वो राइमा सेन का जो कैरेक्टर है वो उन लोगों के साथ क्यों मिली है, कैसे मिली है, क्या चल रहा है, क्या मतलब उन्होंने कुछ सवालों के जवाब तो दिए ही नहीं, सवाल उठाए लेकिन सवालों के जवाब नहीं मिल पाते इस फिल्म में। ये इस मूवी में चल रहा है। Just one star out of five इस मूवी के लिए। भाई मुझे कहीं से भी किसी भी एंगल से पसंद नहीं आई। बाकी एक्टिंग वगैरह अच्छी है। बाकी मैं क्या ही कहूँ कि मैंने इस मूवी में क्या देखा।
ये है भाई, आपने मूवी देखी है फिजूल में इतना ज़्यादा वायलेंस यहाँ पर देखा। हाँ चलो ठीक है कि बोलो कितने वहशी थे, उनके वहशीपन को दिखाया गया है, अच्छी बात है, लेकिन उनका एक पहलू दिखाने की बजाय आप चीज़ों को अच्छे से दिखाओ तो सही, कम से कम। सिर्फ एक पहलू उन्होंने उनका उठाकर दिखा दिया जिसकी शुरुआत को कोई पता ही ठिकाना नहीं, बस एक किसी भी एंगल से, कहीं से भी, किसी भी हिस्से से उस पूरी जर्नी की, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ से उनकी शुरुआत हुई है एंड जहाँ पर वो आज हैं, कहीं से भी किसी भी एक पार्ट से, पोर्शन से उन्होंने शुरू किया है एंड यहाँ पर आकर ख़त्म कर दिया एंड कोई डिटेल में भी नहीं गए। ये चीज़ें इस फिल्म में है। Just one star out of five इस मूवी के लिए। बहुत सारा वायलेंस है, हालांकि गालियाँ नहीं हैं लेकिन वायलेंस बहुत सारा है। एडल्ट की कैटेगरी में इस मूवी को रखा गया है। अगर वायलेंस कम होता तो शायद ये एडल्ट की कैटेगरी में होती भी नहीं। ये है, देखिए आपने लेके बताना आप लोगों का इस मूवी पर क्या टेक है। बाकी मुझे तो ठीक ठाक ही लगी, मतलब एक बार मैंने देख ली, बोर नहीं हुआ, क्योंकि इतना कुछ चल रहा था कि बोर नहीं करने, बोर नहीं होने देगी आपको। लेकिन एक मूवी के तौर पर या जो उन्होंने दिखाने की कोशिश की है, जो उनका सब्जेक्ट है, जो उनका मुद्दा है, जो बताना चाहते हैं, जो दिखाना चाहते हैं, जो इंडिया के लोगों को पता चले कि वहाँ पर क्या क्या हो रहा है, उस लिहाज से तो पूरी तरह से डिसअपॉइंट करके जाती है। ये है, देखिए लिख के बताना। बाकी दस में से अगर आप लोग पूछें तो केवल तीन स्टार दे पाऊंगा आउट ऑफ टेन इस मूवी के लिए। अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को। वीडियो मैं कहूँगा कि स्किप करो भाई, क्यों ही इस पर खर्च करना कुछ भी। तो this is NiteshAnand, thank you. और एक सवाल मैं पूछना चाहता हूँ कि ये सारी गतिविधियाँ छत्तीसगढ़ के बस्तर में ही सबसे ज़्यादा प्रभावशाली क्यों हैं, वहीं पर सबसे ज़्यादा एक्टिव क्यों हैं, इंडिया के दूसरे हिस्सों में क्यों नहीं है? उसकी शुरुआत वहीं से क्यों हुई, या वहीं पर वो सबसे ज़्यादा एक्टिव क्यों थे या हैं, या जो भी है क्यों है, वहीं पर सबसे ज़्यादा क्यों है? मैं पूछना चाहता हूँ, मैं जानना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे इस मूवी को देखकर पता ही नहीं चला एंड मैं बस्तर से नहीं तो मुझे पता भी नहीं है। अगर किसी के पास जवाब हो तो प्लीज़ नीचे लिख के बताना। ये है।